पुरी दुनिया में COVID-19 के केसों में रुद्धी दर्ज की जा रही है लेकिन पिछले एक साल में भारत में COVID-19 केसों में सतत कमी दर्ज होती रही है वर्तमान में प्रत्यक दिन औसतन 153 COVID के नए केस पुरे देश में दर्ज हो रहे है जिसके सामने पुरी दुनिया में प्रति दिन 5,87,5,87 लाग COVID के नए केस दर्ज हो रहे है जपान, साउथ कोरिया, USA, फ्रांच, ग्रीस, इटली जैसे देशों में COVID-19 के केसों में और COVID-19 से मृत्यू की संख्या में सतत रुद्धी देखी जा रही है पिछले कई दिनों से वीडिया में भी चीन में बड़ी तादाद में COVID के केस और COVID मृत्यू की खबरे छप रही है मानी प्रद्वान मंत्री जी के नेत्रुतों में स्वास्थायों परिवार कल्यान मंत्रा लई ने प्रोएक्टिव, प्रिएम्टिव, वॉल ओफ गवर्मेंट और वॉल ओफ सोसाइटी अप्रोच के साथ शरू से ही COVID-19 महामारी का मेनेजमेंट किया है और इनके बहुत अच्छे परणाम में हमें मिला है तक्निकी सहायता के अलावा पारत सरकार ने National Health Mission राजजापदा प्रतिकरिया कोश Emergency.2 याने की 220 करोड COVID-19 के टिके लगा कर कितिमन स्थापित किया है जिसमें पात्रता वाले 90 प्रतिशत आबादी को दोनों टिके लग चुके है और 22.35 करोड आबादी को precaution dose भी दिया जा चुका है COVID-19 के नीमन में चल रहे लगातार प्रयत्मों के अंतरगात और विशों में बढ़ रहे COVID-19 के केसों को देखते हुए केंद्री स्वास्ताई मंत्रा नाई वेश्विट सिति पर नजार रख रहा है COVID-19 के बदलते वेरियंट से सारवजनिक स्वास्ताई के सामने जो चुनरतिया पेदा हो रही है उस पर सरकार लगातार कदम उठा रही है राज्यों को भी स्तानी स्तर पर सामुदाई प्रिगरानी बढ़ाने के लिए और COVID-19 को नियंतरित करने के लिए सलाह दी जा रही है राज्यों को जिनोम सिक्वंसिंग बढ़ा कर सभी पोजिटिव केसों का जिनोम सिक्वंसिंग करने की सलाह दी गई है जिससे अगर देश में कोई नया वेरियंट आता है तो समय से उनके पहचान कर सारवजनिक स्वास्ते के लिए कड़ा कड़ाम उठाया जा सके आने वाले तोहार और नए साल को ध्यान में रखते हुए राज्यों को सतर्क रह कर लोगों का मास्क पहलना हैंड सैनिटराइजर करना रिस्पाय रेट्री हाईजिन का ख्याल रखना और सामाजयक दूरी बनाए रखने की जागरुत्ता लाने चाहिए राज्यों को कोविड वेक्सिन की प्रिकोशन डोज बढाने पर और लोगों को प्रिकोशन डोज की अहमियाद के प्रती जागृत्ता लाने के लिए भी कदम उठाना चाहिए आंतराश्टी हवाय अड़े पर विदेश से आने वाले हवाय यात्रियोग के 2% COVID-RT-PCR random sampling भी आज शरू कर दी गई है मानि प्रदान मंद्रिशीर मोदीजी के समत मेत्रूतों में भारत पहले से ही अमल में टेस्ट, ट्रेक, ट्रीक, वेक्सिनेशन, COVID-appropriate behavior का पालन नीती के साथ COVID-management कर रहा है उसे आगे भी चालू रखेंगे इस वेश्विक महामारी के नीमन, नीयतरण के लिए हम संकल्पित है और इसके लिए सभी आवश्चक कदम उठाए जा रहे है मैं सदन के सभी साथियों से सरकार के इन प्रयासों में सहयोग चाहता हूँ सभी मानि सदर्शन लोगों के बीच में जागुत्त लाए कि वेश्विक महामारी अभी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है और हमें कोविड वैक्सिन का प्रिकोशन लोज लगाने के उपरान सभी को सतत रहकर कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना चाहिए हमारा दुश्वन कोविड वाइरस समय समय पर अपना सुरुख बदल रहा है और हमें एक साथ मिलकर दर्ट संकर्प के साथ उसके खिलाब अपनी सामुविक लड़ाई जारी रखने की लगाता जरूरत है बहुत बहुत धन्यवाद श्री निशिकांद दुबे जी और किस तरीके से कौन कौन से वो कदम है जो उठाने होंगे और साथी साथ वो यह बताया थे कि अगर विदेश से कोई साइट से कोई विदेशी आ रहा है या यात्रा करके कोई आ रहा तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि इसके जाच की जाए और तमाम जो आगे एत्यातन कदम होंगे वो भी उठाए जाएंगे